प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। जैसे कि कल सभी से मैंने एक पूछा था कि क्या आपके लोअर चक्रास में कोई इश्यूज़ हो रहे हैं या उसके रिलेटेड आपकी बॉडी पेन या लेग्स में प्रॉब्लम, टमी से रिलेटेड प्रॉब्लम या बैक साइड में आपका प्रॉब्लम चल रहा है, तो ये इस पोर्टल पे क्यों ऐसा आपको हुआ है, यही सब मैं आपको बताने वाली हूँ। और कुछ चैनल मैसेज जो मैं आपको देना वाली आई I mean देना चाहती हूँ। लेकिन सबसे पहले हम इस चीज़ के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि आपको लोअर चक्रास से रिलेटेड क्यों इश्यूज हुए हैं, खास करके इस New Portal की एनर्जी से स्टार्ट होने से पहले। तो सबसे पहले एक बात को आपको ध्यान रखना होगा, या फिर अगर आपने नोटिस किया हो तो, कि यहाँ पे कुछ ऐसे इश्यूज आपके या कुछ ऐसे डर, ऐसे आपकी कोई आ, कोई फोबिया, जैसे कि कोई डर, मतलब सिर्फ नॉर्मली डर था जो आपने उस पर विजय प्राप्त की है या उस चीज़ को बहुत करीब से देखा है एंड उससे रिलेटेड आपका फियर जा चुका है, ये आपके साथ हुआ है या नहीं। लेकिन ये जब होगा, या तो आपके साथ हुआ है या फिर होने वाला है। जैसे ही आपको कोई डर जो आप उस पर काबू पा लेंगे, वैसे ही आपके ये लोअर चक्रास का पेन एंड इनका जो ब्लॉकेज आप फील कर रहे हैं वो इमीडिएटली ख़त्म हो जाएगा। आफ्टर ऑल ये जो जनरेट हुए हैं तीनों चक्रास, जिसमें आपको सबसे ज़्यादा पेनफुल एनर्जी फील हुई है, इसका सिर्फ और सिर्फ मोटिव एंड रीज़न इतना ही था कि ये जो आपके कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जिसे पूरी कोशिश की गई डिवाइन की प्लानिंग की तरफ से कि आपके ये चक्रास पूरी तरह से हील हों एंड आपका जो कोई डर है, अंदर से कोई डर है, वो डर आपका हील हो। तो बाय द वे वो डर आपका हील हुआ। ये उन लोगों के साथ में या तो डर आपने हील कर लिया है या आप उस डर से बहुत करीब आके रूबरू होके उसको पूरी तरह से फॉरगिव एंड उसके साथ में बैलेंस क्रिएट कर चुके हैं, या फिर आपके अगले दो से तीन दिन में उस डर का सामना आप करेंगे और जिसके चलते आपके जो लोअर चक्रास में इनबैलेंसिंग हो रही है वो पूरी तरह से हील हो जाएगी। Root chakra plus sacral chakra and solar plexus chakra, ये तीनों चक्रा कुछ ऐसी एनर्जी की वजह से स्टक हो गए हैं। आफ्टर ऑल बहुत सारी एनर्जी आपकी हील हो चुकी है, बट कुछ ऐसे ब्लॉकेज रहे हैं आपके जो हील नहीं हो पाए हैं, जिसका हील होना बहुत ज़रूरी है इस इस पोर्टल की एनर्जी में टैपन करने के लिए। तो वही डर आपका इस टाइम हील होगा, या तो होगा या होने वाला है, जिसके चलते आपकी जो प्रॉब्लम आ रहे थे चक्रास में और जिसकी वजह से एनर्जी जो पूरी तरह से सोलर प्लेक्सस चक्रा पे स्टक हो गई थी और जिसके चलते आप टम्मी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा पेन फील कर रहे थे।
और एक चीज़ जो आपने अगर फील की हो कि आपको मतलब काफ़ी दिनों से भूख कम लग रही है या फिर भूख लग रही है या मतलब खाना पीना आप अच्छे से खा रहे हैं तो डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि वो सोलर प्लेक्सस चक्रा पे एनर्जी बहुत ज़्यादा स्टक हो गई है और उस एनर्जी का रिलीज़ होना बहुत ज़रूरी है। तो उसे रिलीज़ कैसे करना है, क्योंकि आप नहीं जानते ना कि एनर्जी को कैसे रिलीज़ करना है। आपने सीखा है एनर्जी को एक्टिवेट करना, मेडिटेशन करना एंड एनर्जी को कैसे क्लीन करना है। तो उसके लिए उसके लिए एक काम करना है, बैठना है, मेडिटेशन की आसन में बैठना है और वहाँ पे जो रूट चक्रा पे फोकस लगाना है और सेकंड चक्रा जो आपका है सेक्रल चक्रा और सोलर प्लेक्सस चक्रा, इन तीनों पे पाँच पाँच मिनट तक फोकस लगाना है। और जैसे ही एनर्जी आप फील करें कि इंक्रीज़ हो रही है, इंक्रीज़ हो रही है, और सोलर प्लेक्सस पे जितनी भी पावर्स आपकी स्टक हो गई है उस एनर्जी को आपको फील करना है कि एक एनर्जी पुंज से बाहर आ रही है और वो एनर्जी आप या तो मदर अर्थ के लिए दे रहे हैं या उन लोगों के लिए डोनेशन कर रहे हैं जिनको बहुत ज़्यादा रियली में नीड है एनर्जी की। तो उनको आ, किसी की प्रेयर के लिए सेंड कर दो, किसी की हेल्प के लिए प्रेयर कर दो, या फिर मदर अर्थ के साथ में उसे मदर अर्थ को सेंड कर दो ताकि आप किसी की आ, मतलब मदर अर्थ की वाइब्रेशन बढ़ाने में उनकी हेल्प कर पाओ। तो इस तरह से उस एनर्जी को थोड़ा सा हील करो। और दूसरी बात, जितना हो सके इस इन दिनों में ग्राउंडिंग करना शुरू कर दो। पैरों को ज़मीन पे रखो या कोई क्रिस्टल्स के साथ में काम करो, उसके थोड़े देर मतलब हाथ में, मतलब जब भी टाइम मिले अपने हाथ में उसे रगड़ते रहो ताकि आपकी एनर्जी चार्ज होती रहे, हील होती रहे और जो ब्लॉकेज आ रहे हैं वो आपके रिमूव होते रहे, राइट। तो ये तो थी आ, जो कि आपको प्रॉब्लम्स हो रहे थे। अब मैं बात करूँ करंट एनर्जी की एंड आपके इस पोर्टल की एनर्जी की, तो आपकी ब्लेसिंग्स आपने बहुत काउंट की हैं, ठीक है, लेकिन जैसे ही आप इस एनर्जी में टैपिंग किए हैं, बहुत पीसफुल, बहुत काम रहा आपके जीवन में, मतलब बहुत रिलैक्स फील किए हैं आपने। लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी एनर्जी अब आपकी ये इंक्रीज़ होगी या होने वाली है आपके, मतलब आपको फील होने वाली है कि यहाँ पे थोड़ा सा आप ना पर्सनल लाइफ को लेकर के ज़्यादा डेडिकेट हो जाओगे। पर्सनल इन द सेंस कि आपका जॉब, आपका कैरियर, आपका फ्यूचर, इसमें जाके थोड़ा सा आप सोचेंगे कि मुझे क्या करना है एंड कैसे अपने आप को ग्रोथ में लेके आना है, कैसे मुझे मेरी मनी ब्लॉकेज को हील करना है। और जैसे ही आप इस चीज़ पे ध्यान देंगे वैसे ही आपको पूरी तरह से सॉल्यूशन मिल जाएगा कि यस, मुझे अपनी मनी ब्लॉकेज को इस तरह से रिलीज़ करना है एंड यहाँ पे मेरे साथ प्रॉब्लम चल रही है, मुझे इस चीज़ को बैलेंस करके यहाँ पे इम्प्रूवमेंट लेके आना है। कुछ लोगों को पता चलेगा कि उनकी पर्सनल रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स कहाँ आ रही है, यानी कि आप डीप लेवल पे अपनी प्रॉब्लम्स को एनालाइज करेंगे, समझेंगे, उनको डीप लेवल पे देखकर जानकर उन चीज़ों के ऊपर आपको अब समझ में आएगा कि या ये चीज़ थी जिसकी वजह से मुझे ये चीज़ फेस करने को देखने को मिल रही थी। तो आपका वो फेसिंग पीरियड है जो कि आपकी सेल्फ की ग्रोथ करेगा एंड सेल्फ में जो आपके ब्लॉकेज रहे हैं।
सेल्फ में जो आपकी एनर्जी वर्क नहीं कर रही है, क्योंकि एनर्जी तो आप भरपूर रिसीव कर रहे हैं हर जगह पे, हर कहीं पे, मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स आप पूरी एनर्जी के साथ में कनेक्टेड होते हैं, बट आप उस एनर्जी का यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, या फिर वो एनर्जी आपके साथ में घूमती ही रहती है लेकिन वो किसी और चीज़ में टैप इन नहीं हो रही है, किसी, आ, किसी अच्छे काम में वर्क में लग के आपको वो गुड, गुड वाइब्स नहीं दे रही है, या फिर गुड, गुड आपकी चीज़ों को, विश को कंप्लीट नहीं कर रही है, यानी गुड न्यूज़ नहीं दे पा रही है, और वो एनर्जी आपको स्टक करके रखी है। तो फाइनली आप एक लेजीनेस जो होता है ना, लेजीनेस जिसमें हम परे मतलब अपने आप में ही रहते हैं, सोने का मन ज़्यादा होता है, कुछ खाने का मन नहीं होता, खा लिया तो पड़े रहे, बस ऐसे ही फ़ोन चला रहे हैं, अगर आप कोई रील देख रहे हैं तो बस चलता ही जा रहा है, बस आपको ये भी लिमिट पता नहीं कि कब तक देखना है, क्या देखना है, कैसे देखना है, कोई टाइम लिमिट, कोई आपके पीरियड नहीं चल रहा था अभी राइट नाउ, मतलब पिछले कुछ दो तीन दिनों से। लेकिन अब आपको समझ में आएगा कि आपकी एनर्जी सबसे ज़्यादा वेस्ट कहाँ कर रहे हैं आप, और किस जगह पे आपको एनर्जी को स्टोर करना है, कहाँ पे आपको एनर्जी को कितना देना है, और कैसे आपको अपने आइडियाज़ पे काम करना है। राइट नाउ ये सेवन सेवन पोर्टल आपके जीवन की पोटेंशियल को डेवलप कर रहा है, आपके अंदर की स्ट्रेंथ को फिर से बैकअप करके लेके आ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा होपलेस एंड बहुत ज़्यादा काम को लेकर के या अपनी पर्सनल एनर्जी को लेकर के बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन में चल रहे थे, यानी कि आपके अंदर एक जज्बात ख़त्म हो रहे थे, यानी कि एक कुछ करने की चाहत या फिर कुछ डेवलप करने की चाहत थोड़ी सी आपकी धीमी पड़ गई थी, जिसके चलते आपके कुछ चीज़ काम नहीं, मतलब कुछ आइडियाज़ काम नहीं कर पा रहे थे, या फिर आपने कोई प्लान बनाया था किसी चीज़ को लेकर के तो उसका स्ट्रक्चर रेडी नहीं हो पा रहा था, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि इस पर वर्क कैसे करना है, क्या नहीं करना है। यानी टोटली ये यहाँ पे चेंज हुई है। दो से तीन दिन की एनर्जी इस तरह से बनेगी कि आपके पूरे प्लेटफॉर्म को चेंज कर देगी, यानी यहाँ तक कि आप जिस काम को कर रहे थे, जो काम आपके लिए नहीं बना है, आप उस काम से साइड हो जाएंगे, बहुत ईजिली साइड हो जाएंगे, और आप एक ऐसे काम से, एक ऐसे वर्क से जुड़ेंगे जहां आपकी एनर्जी अलाइन होगी। यानी कि आप अभी तक अपनी एनर्जी के साथ में अलाइन नहीं हो पा रहे, एनर्जी इन द सेंस कि आप वर्क की एनर्जी के साथ अलाइन नहीं हो पा रहे थे, उसे मतलब घसीट रहे थे, खींच रहे थे, एक बेवजह नीरस होके बस उसे करना था, यानी कि एक तरह से आपके ऊपर वार्डन था जिसे आप झेल रहे थे। लेकिन अब वो वार्डन जो है आपका रिलीज़ होगा, चाहे वो फैमिली का हो, चाहे जॉब या कैरियर का हो, जो भी कुछ है उसे आप रिलीज़ करने में माहिर हो पाएंगे। और दूसरी बात, एनर्जी के साथ में कैसे अपनी पर्सनल लाइफ को, पर्सनल इशू को कैसे हील कर, और ये पावर आपकी साइकिक पावर से डेवलप होगी आपकी चेतना में, आपकी सोल में, जो जो कि ये सेवन सेवन पोर्टल की एनर्जी इंटर की है, ये प्रॉपर इनलाइटमेंट की एनर्जी है, प्रॉपर रियलाइजेशन की एनर्जी है, प्रॉपर खुद के साथ डेडिकेशन की एनर्जी है। तो यस, जैसे कि हम कहते हैं इनलाइटमेंट, इनलाइटमेंट का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ हम ध्यान में ही लगे रहें, सिर्फ हम यही काम करते रहें। इनलाइटमेंट का मतलब है हमें कि पूरी तरफ से इनलाइटमेंट में जाना, यानी कि जो अपने पर्सनल लाइफ के प्रति, अपनी जॉब करियर के प्रति और अपने रिलेशनशिप के प्रति एंड अपनी, अपनी सोल के साथ में अलाइन होना, यानी कि पूरी तरह से ये फुल माइंड बॉडी स्पिरिट का अलाइनमेंट है, जो कि आपको थ्री डी लाइफ में सर्वाइव करना भी बताएगा, स्पिरिचुअल लाइफ में भी सर्वाइव करवाएगा और साथ में आपकी पर्सनल लाइफ में भी आपको सर्वाइव करने के लिए वो पोटेंशियल एंड वो स्ट्रेंथ आपको प्रोवाइड करेगा। तो यानी कि ओवरऑल ये पूरी तरह से आपके हक में एनर्जी है। अब फ़र्क यहाँ पे ये है या फिर मैटर ये करता है कि आप इस एनर्जी के साथ में काम कैसे करते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा, एनर्जी सभी को सेम मिली है, किसी के साथ में कोई पक्षपात डिवाइन नहीं करते हैं। और क्या होता यह है कि कोई उस एनर्जी के साथ में अच्छे से काम करता है, कोई उस एनर्जी जब मिल रही होती है तो उस टाइम अपने पर्सनल इश्यूज़ में, यानी over thinking, over reaction and sadness की एनर्जी में जा कर के उस एनर्जी को डिस्ट्रैक्शन में डाल देता है और उस चीज़ से वंचित रह जाता है। और बहुत लोग इस एनर्जी को रिसीव करके आगे निकल जाते हैं और कुछ लोग इस एनर्जी को रिसीव करने के बावजूद भी उसी जगह स्टक या उसी जगह खड़े रहते हैं। तो आपको ऐसे खड़े नहीं रहना है, आपको वो चीज़ मिल गई है, वो आपको पावर दे दी गई है, वो स्ट्रेंथ दे दी गई है, बस आपको चलना है और उस चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान लगाना है कि आप अपनी इस पावरफुल ऊर्जा को किस डायरेक्शन में लेके जाना चाहते हैं, किस तरफ ज़्यादा फोकस देना चाहते हैं। तो एनर्जी आपकी पूरी तरह से कंप्लीट चल रही है, कंप्लीट यानी one hundred one percent frequency के साथ आप कनेक्टेड हैं। बस आपको एक समझ में नहीं आ रहा कि आपको किस दिशा में जाना है। अगर आपके दिमाग में ये चीज़ नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा फ़ोन से हटके, थोड़ा सा लोगों से हटके, साइड में बैठिए, नेचर में बैठिए, आंखें बंद कीजिए और बार बार सोचिए कि आपको राइट नाउ नीड किस चीज़ की है। और जैसे ही वो चीज़ आपके क्लिक, क्लिक होती है माइंड में, इमीडिएटली उसी पे वर्क कर दीजिए या उसी पर एनर्जी लगाना शुरू कर दीजिए, आपकी वो चीज़ अलाइनमेंट में आ जाएगी। क्योंकि जब तक आप अपनी फाइनेंशियल, आपकी मटेरियल लाइफ, आपकी पर्सनल लाइफ थोड़ी सी हील नहीं करोगे, स्पिरिचुअल लाइफ हील नहीं करोगे, तब तक यूनियन, यूनियन में प्रॉब्लम्स रहेंगे। तो अगर आप चाहते हैं जिन भी फेमिनिन एंड मैस्कुलिन के पार्टनर एक दूसरे के यानी कि मनी ब्लॉक के हिस्से चल रहे हैं, मतलब बनी मनी ब्लॉक के, के वजह से प्रॉब्लम में चल रहे हैं, तो जिस किसी ने भी ये वीडियो सुनी है, आप अपनी मनी ब्लॉकेज पे काम करना शुरू कर दीजिए, आप अपनी मनी ब्लॉकेज के लिए आइडियाज़ क्रिएट करना शुरू कर दीजिए, एनर्जीज लगाना शुरू कर दीजिए, आपके पार्टनर की भी वो मनी ब्लॉकेज हील हो जाएगा जो कि आप दोनों के यूनियन में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो वो हील होगा और आप दोनों के जो इश्यूज़ हैं पर्सनल लाइफ में वो हील होकर के आपको एक यूनियन में लेके आएंगे। तो जो राइट नाउ आपके जीवन में कमी है या आपके पार्टनर की लाइफ में कमी है, तो उन चीज़ों को देखिए, उन चीज़ों पे वर्क कीजिए, उन चीज़ों को, उन पार्ट्स को एनर्जीज दीजिए और उसके बाद अपनी लाइफ में ये चेंजेस देखिए। अब आप पूछोगे कि हमें काम कैसे करना है, तो जैसे ही आपने कोई थॉट आया, फॉर एग्जांपल कि आपने सोचा कि मुझे ऐसे ऐसे करके एक बिज़नेस स्टार्ट करना है, तो उस बिज़नेस का प्लेटफॉर्म तैयार करिए, उसका प्लानिंग कीजिए, माइंड को मतलब मन को शांत करके और आंखें बंद करके लेट जाइए और उस चीज़ के बारे में पूरी तरह से सोचिए। जैसे जैसे आप उस चीज़ के बारे में सोचेंगे, क्रिएट करेंगे कि मुझे ऐसे करना है, मुझे ऐसे बनाना है, ये करना है, तो वैसे वैसे जैसे जैसे थॉट के ज़रिए आपके वो एनर्जी उस उस थॉट प्रोसेस में काम करेगी और उस स्ट्रक्चर में आपकी हेल्प करेगी। और जैसे जैसे आपने वो एनर्जी सोची है, वैसे वैसे आपकी रियल लाइफ में वो चीज़ आना शुरू हो जाएगी और वैसे ही आपको step by step by step उस चीज़ पे काम करना शुरू कर देना है। यानी कि आपने एनर्जी फिक्स कर दी है फाइव डायमेंशन में और अब आपको क्या करना है कि अब आपको उस एनर्जी के साथ में पर्सनल लाइफ में अलाइन में आना है। अब मैं बताती हूँ कल का जो वीडियो रहेगा वो हमारा रहेगा कि आप लोगों ने किस किस डायमेंशन में टैपिंग किया है, किस किस में नहीं किया है, ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको क्लियर करने वाली हूँ। और इसके साथ में आपकी कुछ ऐसी भी चैनलिंग रहेंगी जो मे भी हो सकता है थोड़ा सा आपको पसंद आए और ना भी आए, वो कोई मैटर नहीं है, लेकिन ये पूरी तरह से साइकिक एबिलिटीज़ की रीडिंग रहेगी बिकॉज साइकिक डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा spiritual लाइफ का हुआ है। तो ये सारी चीज़ें मैं मेंशन करूँगी नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन अभी के लिए बहुत ज़रूरी है कि अपनी इस ऊर्जा को, अपनी इस पावर को सही जगह पे क्लेम करो, सही जगह पे लगाओ, ताकि राइट नाउ जो आपकी लाइफ में इशू चल रहे हैं उनसे आपको राहत मिल पाए। तो या गाइज़, ये है आज की चैनलिंग। आई होप आपके साथ में रेजोनेट हुई है। रेजोनेट हुई है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में मेरे स्टार्टिंग में जो एक पोस्ट आ रही है आपके इस वीडियो में, तो वहाँ पे मैंने मेंशन किया है कि पर्सनल guidance स्टार्ट कर रही हूँ, जो कि कुछ दिनों के ऑफर्स हैं, जिसमें पर्सनल चैनलिंग अगर अगर आपको चाहिए अपने पर्सन से रिलेटेड या किसी चीज़ से रिलेटेड, जॉब करियर से रिलेटेड, तो आप मेरे से ले सकते हैं, जिसका चार्ज भी वहाँ मैंने मेंशन कर दिया है और मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी पोस्ट कर दी है। साथ में अगर आप टैरो रीडिंग चाहते हैं तो टैरो रीडिंग से भी आप करवा सकते हैं, अपनी जानकारी ले सकते हैं। नहीं तो आप पर्सनल मेरे साथ जुड़ के अपनी एनर्जी से कनेक्ट होकर के और अपने पार्टनर की एनर्जी से कनेक्ट करके मुझे मतलब कनेक्ट करके आप अपने पर्सन के बारे में और अपने बारे में पर्सनल चैनलिंग जान सकते हैं। तो इसी के साथ में चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना है एंड फुल ऑन एनर्जीज के साथ में, मस्ती के साथ में भर जाना है। बिल्कुल टेंशन डाउट बिल्कुल नहीं करना, बिकॉज सब कुछ अब आपके हक में चल रहा है, सब कुछ आपके आपके लाइफ के लिए चल रहा है। बस फ़र्क है, अगर आप बेवकूफ़ी से चलोगे तो आपको कुछ हाथ नहीं मिलेगा। थोड़ा सा एनर्जी के साथ में फ़न करते हुए, इंजॉय करते हुए चलोगे और सही दिशा में काम करोगे तो आपकी लाइफ में पूरी तरह से बैलेंस एंड प्रॉस्पेरिटी, अवेयरनेस और विजडम भरपूर मिल जाएगा। तो इसी के साथ।